नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. मेष राशिफल मार्च अप्रैल मई 2022 आपके जीवन में क्या कुछ बड़ा बदलाव लेकर आया है, आइए जानते हैं विस्तार से। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। सबसे पहले जानते हैं ग्रहों की चाल क्या कहती है। देखिए, दसम भाव में अपनी राशि के जो शनिदेव के साथ मंगल और शुक्र से युक्त होने से करियर में सफलता दिलाएगा और जो लोग जॉब करते हैं, जो कारोबारी हैं, उनके लिए बढ़िया वक्त है। खासकर विद्यार्थियों के लिए कामयाबी भरा वक्त दिखता है। देवगुरु बृहस्पति के एकादश भाव में और पंचम भाव पर उनकी दृष्टि भी अच्छा परिणाम दे रहा है। हालांकि शुक्र दसम भाव में शनि मंगल के साथ रहेंगे। प्रेम संबंध के मामलों में सूर्य बृहस्पति की पंचम भाव पर पूर्ण दृष्टि है तो उत्तम है। और एकादश भाव में सूर्य और बृहस्पति के स्थित होने से धन की मुश्किलें भी दूर होगी। आइए जानते हैं विस्तार से। सबसे पहले आपके करियर की बात करेंगे तो दसम भाव में अपनी राशि के जो शनिदेव के साथ मंगल और शुक्र हैं तो आपके लिए लाभदायक है, क्योंकि काम में मेहनत भी करेंगे और मेहनत का फल भी मिलेगा। मंगल कार्य क्षेत्र में उच्च राशि के होने से आपको मेहनत का फल दिलवाएगा और इस समय आपके जो सीनियर है वो भी आपसे प्रसन्न है। नौकरी में तरक्की होने के प्रबल संभावना बनी हुई है। हालांकि आपके जो सहयोगी हैं, जो वरिष्ठ अधिकारी हैं, काम की प्रशंसा करेंगे और आपकी पदोन्नति भी हो सकती है। जो कारोबारी हैं, जो व्यापारी हैं, उनके लिए आ, मार्च के महीने में बस ये समझ लें कि बढ़िया वक्त रहेगा। ग्यारहवें भाव में सूर्य, बुध और बृहस्पति तीनों बैठे हैं तो पंचम भाव पर इनकी पूर्ण दृष्टि है, तो यकीनन आपके लिए सफलता के नए इतिहास गढ़े जाएंगे। रुके हुए तमाम कार्यों में तेजी आएगी और कारोबार में विस्तार होगा। आप इसमें कुछ नया काम भी शुरुआत कर सकते हैं। और मंगल के मकर राशि में रहने से जो मेष वाले हैं, पैतृक संपत्ति वगैरह का लाभ मिलेगा, पिता के व्यापार में उन्नति होगी और आपको भी इसका फायदा होगा। अब यहाँ पर बस ये समझ लें कि मेष वालों, आपके जीवन में एक नया मोड़ आने वाला है। बस आपको पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ना है। धन की बात करते हैं। एकादश भाव में सूर्य बृहस्पति के स्थित होने से यहाँ पर एक दुर्लभ राजयोग बना हुआ है और, और यहाँ पर दूसरे भाव में राहु की स्थिति आर्थिक लाभ करवाएगा। हालांकि व्यापारियों को तरक्की भी होगी, इनकम बढ़ेंगे, कारोबार या व्यापार में भी आपको फायदा होगा। लेकिन शनिदेव के द्वादश भाव पर दृष्टि डालने से थोड़ी सी धन के, जैसे कि धन आएगा तो खर्चा भी हो जाएगा, तो धन की कठिनाइयाँ भी देगा, आपको इसका ध्यान रखना है। और जो सूर्य के हैं, जैसे ही वो बारहवें भाव में जाएंगे तो थोड़ा खर्चा बढ़ाएंगे, तो संचित धन खर्च होगा, तो धन के मामलों में सावधानी से फैसले लीजिएगा और कारोबारी हैं तो सोच समझकर कदम उठाइएगा।
अब इस समय विदेशी व्यापार अगर से आप करते हैं तो आपको फ़ायदा ज़रूर होगा और व्यापार का विस्तार होगा, जो धन प्राप्ति का माध्यम भी होगा। स्वास्थ्य की बात करें तो मिला जुला हुआ है, क्योंकि पूर्वार्ध में सूर्य के बृहस्पति के साथ है, राजयोग बना हुआ है तो राहत है, तो छोटी छोटी बीमारियों से भी राहत मिलेगी और स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां भी समाप्त हो जाएगी। हालांकि खान पान और नियमित व्यायाम व्यायाम से आपको फायदा होगा और इस समय बस तली भुनी हुई ज़्यादा चीज़ें मत खाइए और सूर्य के द्वादश भाव में जाने से और छठे भाव को पूर्ण दृष्टि से देखने से भले ही आपको फायदा होगा। अब महीने के शुरुआत में छोटी छोटी बीमारियां हैं जो उससे निजात भी देगा। लेकिन प्रेम और वैवाहिक जीवन की बात करें, सूर्य बृहस्पति का पंचम भाव पर पूर्ण दृष्टि है तो बढ़िया है, लव लाइफ बहुत खूबसूरत है, भरोसा होगा, रिश्ते बेहतर होंगे, एक दूसरे से खुलकर बातें कर पाएंगे और नई दोस्ती की शुरुआत भी होगी। हालांकि पंचम भाव के जो स्वामी सूर्य हैं, बारहवें भाव में आने से परिस्थितियां बदलेगी, प्रेम संबंध में मनमुटाव होगा, यहाँ पर सूर्य की गर्मी जलाएगा रिश्तों को। और थोड़ा सा अपनी वाणी में मीठापन लाइए, क्योंकि वाकपटुता और वाणी की मधुरता से आप तमाम विपरीत परिस्थितियों को भी अपने पक्ष में कर पाएंगे। ऐसा कोई भी काम ना करें कि आपका लव आप पर शक करें। हालांकि वैवाहिक जीवन मध्यम है। शुक्र के मंगल के साथ स्थित होने से दाम्पत्य जीवन में थोड़े बहुत उतार चढ़ाव है और जीवन साथी के साथ रिश्ते सामान्य हैं। अब जीवन साथी की बात को समझने का प्रयास आपको करना है, लेकिन पारिवारिक जीवन में थोड़ी बहुत कठिनाइयाँ दिखती है। दूसरे भाव में राहु के रहने से द्वितीय भाव के स्वामी शुक्र दसम भाव में शनि और मंगल के साथ युक्त हैं, तो द्वितीय भाव में राहु का होना घर परिवार में परेशानियां भी देगा। घर के सदस्यों में तकरार बढ़ने की संभावना, ऐसे में किसी पुराने विवाद पर तनाव न बढ़े इसका ध्यान रखें। घर में कलह क्लेश हो सकते हैं, खुद पर संयम रखना है, घर का माहौल बेहतर बनाने की कोशिश करें और मधुर वाणी का इस्तेमाल करें। लेकिन दूसरी तरफ आप अपनों के साथ संबंध बेहतर कर पाएंगे, रिश्तों में प्रेम बढ़ेगा और सहयोग बढ़ेगा। क्या करें कि मार्च का महीना आपके लिए और अच्छा हो जाए? देखिए, सबसे पहली बात तो हनुमान चालीसा का पाठ करके दिन की शुरुआत करें और आप गाय को बुधवार के दिन हरा चारा खिलाएं। संभव हो तो श्री सुक्तम का पाठ कर सकते हैं, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। या फिर शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी को आप गुलाब की पंखुड़ी अर्पित कर पाएँ तो और भी अच्छा है। अब जानते हैं कि आपके लिए ये अप्रैल का महीना क्या होगा, बड़ा बदलाव। देखिए, तेरह अप्रैल 2022 को देवगुरु बृहस्पति का गोचर मीन राशि में होगा, तो विद्यार्थियों की शिक्षा में सफलता प्राप्त होने की संभावना बढ़ जाएगी। और चूँकि यहाँ पर जो मेष वाले हैं, प्रेम जीवन भी आपके लिए थोड़ी बहुत चुनौतियां देगा, पर तेरह अप्रैल को गुरु के मीन राशि में जाने से और बारहवें भाव और यहाँ पर देखिए सत्रह मार्च 2022 को राहु का भी राशि परिवर्तन हो रहा है, तो ऐसे में बहुत सारे महापरिवर्तन के साथ अप्रैल का महीना बहुत खास हो गया है।
तो उन तमाम बातों को चलिए जानते हैं विस्तार से। सबसे पहले शनि ग्रह का प्रभाव आपके आर्थिक जीवन पर नहीं पड़ेगा, लेकिन काम को लेकर आप बहुत ज़्यादा भी एक्साइटेड नहीं रहेंगे। मन में कहीं ना कहीं दुख है, निराशा है, तो मेहनत में कमी मत आने दें। बाजार में आपको लेकर पॉजिटिव माहौल है और आप तरक्की करेंगे। नौकरी करते हैं तो कोई खास बड़ी दुविधा नहीं है, हालांकि सहकर्मी आपका फायदा उठाने की कोशिश तो करेंगे लेकिन सफल नहीं हो पाएंगे। अब बॉस की नज़र में आपकी छवि बढ़िया है। जो विद्यार्थी हैं संभल कर तैयारी करें, किसी प्रोजेक्ट में काम कर रहे हैं तो असफल हो सकते हैं, तो ऐसे में किसी भी निर्णय लेने के पहले सीनियर का सपोर्ट लें। और जो लोग प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनको जिस भी क्षेत्र में तैयारी कर रहे हैं उनका दायरा बढ़ेगा, नए कोर्स में एडमिशन ले पाएंगे। और जीवन साथी आप पर हावी होने का प्रयास कर सकता है, तो ऐसे में मोह भंग होगा। प्रेम जीवन में भी तनाव थोड़ा हावी दिखता है। सिंगल है तो सकारात्मक बातचीत होगी, लेकिन आक्रामक मत होइए, बातचीत को शांत तरीके से करें आगे। और यदि आप विवाह की प्रतीक्षा में हैं तो कुछ नया हाथ नहीं लगेगा, लेकिन रिश्ते के लिए प्रतीक्षा करने के लिए आवश्यकता है। स्वास्थ्य की बात करें तो अच्छा उतना नहीं है, लेकिन बीच-बीच में आपको थोड़ा सा सर दर्द की समस्या है या रीढ़ की हड्डी में परेशानी है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। बाहर का खाना पीना थोड़ा कम खाइए। व्यस्तता है, तनाव है, लेकिन नींद की कमी से भी जूझेंगे। ऐसे में थोड़ा सा अपने लिए वक्त भी निकालना अति आवश्यक है, नहीं तो फिर आप सबको संभाल रहे हैं तो आपको कौन संभालेगा। तो अपना स्वास्थ्य को आपको खुद से ध्यान देना है। जानते हैं मई के महीने में क्या होने वाला है मेष वालों के जीवन में। देखिए मे, आ, मेष वालों मई के महीने में होंगे आ, जैसे कि आ, आपके जीवन में। अब यहाँ पर मई का जो महीना है, प्रेम जीवन आपके लिए बढ़िया रहेगा और प्रेम और स्नेह दोनों ही बढ़ेगा, आकर्षण बढ़ेगा, एक दूसरे को खूबसूरत तरीके से महसूस कर पाएंगे। साथ ही यहाँ पर आपके अंदर ऊर्जा है, साहस है और शारीरिक शक्ति बढ़ेगा। कुछ नया करने के लिए आप एकदम से तत्पर रहेंगे। लेकिन सूर्य का जो यहाँ पर थोड़ा सा आपको और ज़्यादा उतावलापन दे रहा है, तो उतावलापन में नहीं आना है, बल्कि सोच समझकर फैसले लेने हैं। कहीं ना कहीं चीज़ें आपके मई के महीने में अच्छा है। हम फिलहाल विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे। लेकिन हाँ, जाते जाते एक बात, हमने अपना नया वेबसाइट लॉन्च किया है, उसकी लिंक हम डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में दे देंगे। प्लीज़ एक बार ज़रूर आइए, आपका स्वागत है। हर हर महादेव।